नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एग्जाम फीवर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम NCERT class 6 का चैप्टर नंबर 6 संचार माध्यम, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। सबसे पहले आप ये कॉलाज देखिए। इस कॉलाज में देखिए कि किन किन चित्रों को दिखाया गया है। जैसे यहाँ पर सिनेमा हॉल है, यहाँ पर एक स्टेज शो है, और उसके अलावा मोबाइल फ़ोन का या फिर म्यूजिक या रैलियाँ, इन सभी के बारे में यहाँ पर आपको चित्र दिखाए गए हैं। इन चित्रों को आप अच्छे से समझ लीजिए पहले, क्योंकि बात हो रही है संचार माध्यमों की, और संचार माध्यम किस तरीके का हो सकते हैं वो आपको इस चित्र से ही समझ में आ जाएगा। चलिए आप चलते हैं आगे। तो संचार माध्यम में कौन सी कौन सी चीज़ें आती हैं, जैसे कि रेडियो, टीवी, अखबार, इंटरनेट या संचार के और भी साधन बहुत सारे होते हैं। आप रैली कर रहे हैं, आप कहीं पर कोई भी एक नुक्कड़ प्रोग्राम के द्वारा भी किसी को आप कुछ मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं, तो स्थानीय मेले की दुकान से लेकर टीवी के कार्यक्रम तक जो भी आप देखते हैं, इन सबको आप संचार माध्यम या फिर मीडिया बोल सकते हैं। अंग्रेजी का एक शब्द है मीडियम, उसका अगर बहुवचन बोला जाएगा तो वो हो जाती है मीडिया, और उसका जो मतलब होता है वो अलग अलग तरीक़ों से है, जिसके द्वारा हम समाज में अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। और मीडियम को हिंदी में बोलते हैं माध्यम, यानी कि जिस माध्यम से हम अपना मैसेज दूसरे तक पहुंचा देते हैं वही हो गई मीडिया। और मीडिया के बारे में अगर हम बात करें, जैसे कि फ़ोन पर बात करने से लेकर टीवी पर शाम के समाचार सुनने तक को मीडिया ही बोला जाता है। टीवी, रेडियो और अखबार संचार माध्यम के ऐसे रूप हैं जिनकी पहुंच लाखों लोगों तक है। यानी कि कुछ ऐसे भी संचार के माध्यम हैं जैसे टीवी, रेडियो और अखबार, इनकी पहुंच कहाँ है, लाखों लोगों तक जाती है। देश और विदेश के जो जनसमूह हैं वहाँ तक इनकी पहुंच है, इसीलिए इनको जनसंचार माध्यम या फिर आपने सुना होगा एक वर्ड है मास मीडिया। तो मास मीडिया में कौन से कौन से आ जाते हैं, आगे से याद रखिए, टीवी, रेडियो और अखबार। अभी अगर हम बात करें कि संचार माध्यम और तकनीक के बारे में, तो संचार माध्यमों के बिना हमारा जीवन और उसकी कल्पना करना आजकल बहुत कठिन है। लेकिन केबल टीवी, इंटरनेट, इनका जो बड़े पैमाने पर जो उपयोग है अभी कुछ ही दिनों में शुरू हुआ है, क्योंकि जो इनको अभी तक ट्रेंड में आए हुए, प्रचलन में आए हुए सिर्फ 20 वर्ष भी पूरे नहीं हो पाए हैं, लेकिन इनका जो क्षेत्र है वो इतना बढ़ गया है, इन्होंने इतनी प्रसिद्धि पाई है कि इनके बिना आज हमारा जीवन या उसकी कल्पना करना बहुत कठिन है। और जो जनसंचार माध्यम है इनके लिए प्रयोग में आने वाली प्रौद्योगिकी हमेशा बदलती रहती है। अखबार, टेलीविज़न और रेडियो जो कि लाखों लोगों तक पहुंच सकते हैं, क्योंकि इनमें एक अलग प्रकार की तकनीकी का उपयोग किया जाता है। अखबारों और पत्रिकाओं में जो भी चीज़ें छपी होती हैं वो एक इन माध्यमों के द्वारा वो बहुत सारे लोगों तक पहुंच जाती हैं। और जब ये लोगों तक पहुंचती हैं टीवी और रेडियो यानी कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के द्वारा, तो फिर लोग चर्चा करते हैं।
अभी जैसा कि आपको समझ में आ रहा है कि इसमें एक टेक्नोलॉजी लगाई जाती है, उसके बाद ये लोगों तक पहुंचाए जाते हैं अखबार, और ये तकनीक और मशीनों को बदल के अत्याधुनिक बनाने में संचार माध्यमों को अधिक लोगों तक पहुंचने में मदद मिलती है और इससे ध्वनि और चित्रों की गुणवत्ता में सुधार आता है। लेकिन तकनीक इससे भी अधिक कुछ करती है और यह हमारे जीवन के बारे में सोचने के ढंग में भी परिवर्तन लाती है। कहने का मतलब है कि तकनीकों की वजह से जो मीडिया है उसके बारे में आपको मालूम चल गया कि धीरे धीरे ये अधिक से अधिक लोगों तक उसकी पहुंच बढ़ाता है। लेकिन तकनीक हमारे जीवन में और भी बहुत इफेक्ट डालती है। क्या डालती है? जैसे उदाहरण के लिए हमारा जो टेलीविज़न है, टेलीविज़न के बिना जीवन की कल्पना करना बहुत कठिन है और टेलीविज़न के कारण ही हम अपने आप को विश्व और समाज का सदस्य समझने लगे हैं। कैसे? क्योंकि आज अभी कुछ दिन पहले आप देखिए अमेरिका में राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था। भले ही आपको उसमें वोट नहीं करना था, लेकिन उसके बाद भी हमें पल पल की जानकारी मिल रही थी कि कौन बन रहा है प्रेसिडेंट, अभी क्या हो रहा है, अभी कौन से कौन से राज्यों के वोट के रिजल्ट आ गए हैं। तो इस तरीके से हम भी एक मेंबर जैसे उनसे कनेक्ट हो चुके थे। टेलीविज़न में जो भी चित्र दिखाई देते हैं वो सैटेलाइट और केबल इसकी ही सहायता से दिखाई देते हैं और बहुत दूर दूर तक क्षेत्रों तक लोग इन्हें देख सकते हैं और इसकी वजह से हम संसार के दूसरे जो भाग हैं वहाँ के समाचार और वहाँ के जो कार्यक्रम हैं देख लेते हैं। अब यहाँ पर आप देखिए, आपकी जानने वाली बात है कि 1940 के दशक में इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर के आ जाने से पत्रकारिता की दुनिया में एक बड़ा बदलाव आया। तो अगर क्वेश्चन आता है कि जो इलेक्ट्रॉनिक टाइपराइटर है वो किस दशक में आया था, तो 1940 के दशक में आया था। ठीक है। संचार माध्यम और धन, अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपको समझने के लिए कि संचार माध्यम का काम क्या होता है एक मीडियम का, लेकिन धन से उसका क्या रिलेशन है। तो सबसे पहले आप ये देखिए, यहाँ पर जो एक ये चित्र दिखाई दे रहा है उसमें एक व्यक्ति जिनका नाम है जॉन एल बेयर्ड, इनका एक आविष्कार है जो कि टेलीविज़न का स्टार्टिंग का जो टाइम था, जब टेलीविज़न ऐसा दिखता था जिसे टेलीवाइजर बोलते थे, तो इन्होंने इस यंत्र का जो प्रदर्शन किया था, यानी कि अभी अपने आविष्कार का, वो उन्होंने रॉयल इंस्टीट्यूट के समक्ष अपने आविष्कार का प्रदर्शन किया था। उससे पहले का ये चित्र है। अभी बात करते हैं इस टॉपिक पर, संचार माध्यम और धन। संचार माध्यम और धन का क्या संबंध है? जैसा कि आप लोगों ने देखा होगा कि टीवी स्टूडियो में जहाँ पर एक रिपोर्टर न्यूज़ बोलता है, लेकिन वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ रिपोर्टर को ही तनख्वाह नहीं दी जाती है। उस रिपोर्टर के आसपास जो साउंड सिस्टम लगे हैं, वहाँ पर जो लाइटें हैं, कैमरे हैं और ऐसा करने वाले सैटेलाइट वगैरह का खर्चा, ऐसे टोटल मिलाकर के बहुत ज़्यादा खर्चा होता है, तब जा कर के न्यूज़ हमारे पास तक पहुँचती है।
तो इसीलिए अगर इन सबको पेमेंट देना है, इन सब टेक्नोलॉजी का खर्चा उठाना है, तो वो कोई नॉर्मल या मामूली इंसान के बस की बात नहीं है। तो परिणाम क्या होता है कि अधिकांश टीवी चैनल और समाचार पत्र किसी बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठान का भाग होते हैं। प्रतिष्ठान मीन्स आप किसी भी बड़े नाम को ले सकते हैं जिनके पास बहुत पैसा है, जिनके खुद के प्रोडक्ट हैं, तो वो लोग भी अपना एक चैनल ओपन कर लेते हैं। किस लिए? क्योंकि चैनल पे आपने देखा होगा विज्ञापन आते हैं और विज्ञापन का जो रुपया होता है वो बहुत ही ज़्यादा होता है और वो डिपेंड करता है वो चैनल कितना लोकप्रिय है, कितने लोग उसको देखते हैं। तो इसीलिए वो जो टीवी चैनल वाले हैं वो अपना एक जो उत्पाद वाले हैं एक अपना टीवी चैनल ओपन कर लेते हैं और फिर अपने ही प्रोडक्ट का उसमें विज्ञापन भी करते हैं और न्यूज़ भी देते हैं। लेकिन कभी कभी क्या होता है, कोई ऐसी न्यूज़ भी होती है जो कि उनके ही प्रोडक्ट पर असर डाल सकती है। आप मेरी बात को समझ रहे होंगे कि कोई ऐसी न्यूज़ आई, जैसे अभी कुछ दिन पहले आई थी, मैगी में कुछ प्रोडक्ट ऐसा है कि मैगी खाने लायक नहीं है। अगर मान लीजिए कि मैगी कंपनी का ही कोई चैनल होता तो फिर वो उस न्यूज़ को कैसे दिखा पाएगा, क्योंकि ये न्यूज़ दिखाने से उसके ही प्रोडक्ट को घाटा होने वाला है। तो ऐसा होने पर क्या होता है कि मीडिया स्वतंत्र रूप से काम नहीं कर पाती है और वही आज के समय में मीडिया के साथ हो रहा है। अभी यहाँ पर जैसे आप देखेंगे एक न्यूज़ चैनल के स्टूडियो का एक दृश्य है। तो यहाँ पर रिपोर्टर तो कोई और ही है, लेकिन उस न्यूज़ को टेलीकास्ट करने में शुरू से लेकर के एंड तक कितने लोग लगे हुए हैं, तो वो सब चीज़ें डिपेंड करती हैं न्यूज़ के खर्चे के ऊपर। यहाँ पर लिखा भी है कि एक टीवी चैनल में 10 सेकंड्स के लिए विज्ञापन देने का मूल्य उसकी लोकप्रियता और समय के आधार पर 1000 रुपये से 1 लाख रुपए के बीच में पड़ता है। इसीलिए आप देखते होंगे विज्ञापन आते हैं न्यूज़ के बीच बीच में। संचार माध्यम और लोकतंत्र। अभी बात आती है कि मान लीजिए मीडिया निष्पक्ष है या नहीं है, लेकिन लोकतंत्र एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर मीडिया ही सबसे बड़ा आधार होती है लोगों तक न्यूज़ पहुँचाने के लिए। तो इस टॉपिक में पढ़ेंगे हम लोकतंत्र और संचार माध्यम के बारे में। लोकतंत्र में देश और संसार के बारे में समाचार देने और उनमें होने वाली घटनाओं पर चर्चा करने में संचार माध्यमों की भूमिका बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। किस तरीके से महत्वपूर्ण है? जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए संचार माध्यमों से नागरिक जान सकते हैं कि सरकार किस प्रकार काम कर रही है और लोग चाहें तो इन समाचारों के आधार पर उनके खिलाफ कार्रवाई भी कर सकते हैं। और ऐसा वे जो उस न्यूज़ से रिलेटेड जो मंत्री हैं उनको पत्र लिख करके या फिर सार्वजनिक विरोध करके या फिर हस्ताक्षर अभियान चला करके सरकार से उनके जो डिसीजन है उस पर विचार विमर्श करने का आग्रह भी कर सकते हैं।
लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि इन न्यूज़ चैनलों के बारे में कि जानकारी देने के संबंध में जो न्यूज़ चैनल हैं, संचार माध्यम है, उनकी जो भूमिका है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि जानकारी हमेशा संतुलित होनी चाहिए। संतुलित का मतलब क्या है? बैलेंस्ड, यानी कि एक ही पक्ष की जानकारी हमेशा नहीं देनी चाहिए, जैसा कि बहुत सारी न्यूज़ चैनलों में हो जाता है। तो मैं आपको एक एग्जांपल दे करके बताता हूँ कैसे होता है। जैसे यहाँ पर ये दो रिपोर्ट हैं, एक रिपोर्ट है न्यूज़ ऑफ इंडिया की और एक है डेली न्यूज़ सर्विस की। तो ये जो न्यूज़ ऑफ इंडिया की रिपोर्ट है, यहाँ इसमें क्या दिखाते हैं कि रोड पर कुछ फैक्ट्री मालिक और मज़दूरों ने जाम लगाया हुआ है, जिससे लोगों को परेशानी हो रही है। और जाम क्यों लगाया हुआ है? क्योंकि उनके जो फैक्ट्री है उनको सरकार ने बंद करने का फैसला लिया है, क्योंकि वो प्रदूषण फैला रहे हैं। तो इस न्यूज़ में उन्होंने ये दिखाया है कि जो कारखाने के मालिक और मज़दूर हैं वो हिंसात्मक विरोध कर रहे हैं, शहर की गतिविधियों को रोक रहे हैं और सड़कों पर जो वाहन है उनकी लाइन लगी हुई है, लोग अपने काम पर नहीं पहुंच पा रहे हैं। कहने का मतलब है इन्होंने यहाँ पर यह दिखा दिया कि जो फैक्ट्री मालिक हैं और फैक्ट्री के जो वर्कर हैं वो लोग बहुत ही गलत काम कर रहे हैं। लेकिन अगर आप इंडिया डेली की रिपोर्ट देखेंगे तो इसमें इन्होंने ये दिखाया है कि फैक्ट्री मालिक और फैक्ट्री वर्कर ने इसलिए ये आंदोलन किया है क्योंकि उस वजह से उनकी रोजी रोटी छिन जाएगी। पहले जो नगर पालिका वाले हैं उन्होंने उनको लाइसेंस क्यों दिया था इस एरिया में कारखाने खोलने के लिए, तो गलती उनकी नहीं है। तो क्या ये दोनों ही न्यूज़ बैलेंस्ड हैं, संतुलित हैं? जी नहीं, दोनों ही न्यूज़ संतुलित नहीं है। कैसे नहीं है? क्योंकि एक तरफ जो न्यूज़ है India news, news of India, इस न्यूज़ में क्या दिखाया है कि सिर्फ और सिर्फ इन्होंने फैक्ट्री मालिकों और वर्करों को विलन बनाया है, और इस न्यूज़ ने सिर्फ और सिर्फ एक ही साइड को रखा है कि इनको अगर इनकी जो नौकरी छिन जाएगी, फैक्ट्री बंद हो जाएगी तो इनका क्या होगा। लेकिन इनमें से कहीं पे भी किसी भी न्यूज़ चैनल ने ये नहीं बोला है कि इन्होंने ऐसा किया तब सरकार ने ऐसा किया, या इनके पास ऐसी प्रॉब्लम आई तो सरकार ने क्या नहीं किया, क्या किया। तो दोनों पक्षों की न्यूज़ देना बहुत ज़रूरी है, वही यहाँ पर बताया हुआ है। इसीलिए संतुलित रिपोर्ट लिख पाना संचार माध्यमों के स्वतंत्र होने पर निर्भर करता है। और संचार माध्यम जब स्वतंत्र होंगे, किसी भी ऐसी कंपनी या किसी भी ऐसे मालिक के अधीन नहीं होंगे कि जिनके ऊपर ऐसी चीज़ों का असर पड़ता हो, तब तक न्यूज़ हमेशा हमें गलत ही मिलती रहेगी। क्योंकि कुछ न्यूज़ चैनलों पर सरकार का भी कंट्रोल होता है, सरकार उन पर सेंसरशिप लगा देती है, यानी कि किसी भी न्यूज़ को रोकना उसे बोलते हैं सेंसरशिप। स्वतंत्र संचार माध्यमों से तात्पर्य यह है कि उनके द्वारा दिए जाने वाले समाचारों को कोई भी नियंत्रण या प्रभावित ना कर सके।
अभी आगे आप देखिए सेंसरशिप और क्या होती है। तथ्य तो यह है कि संचार माध्यम स्वतंत्र नहीं है। इसके मुख्यतः दो कारण हैं। पहला कारण है कि सरकार का उन पर नियंत्रण। जब सरकार समाचार के किसी अंश, फिल्म के किसी दृश्य या गीत की किसी अभिव्यक्ति को जन समुदाय तक पहुंचने से प्रतिबंधित करती है तो इसे सेंसरशिप कहा जाता है। और भारत के इतिहास में एक समय 1975 से 77 का वो आया था आपातकाल का समय, कि जब सरकार ने संचार माध्यमों के ऊपर सेंसर लगाया था। ज़्यादातर सरकारें क्या करती हैं कि जो फिल्म या मूवीज होती हैं उन पर तो सेंसर रखती हैं, लेकिन जो न्यूज़ चैनल्स हैं इन पर सेंसर बहुत कम रखती हैं। अभी बात करते हैं टीवी के साथ हमारा क्या रिलेशन होता है। तो टीवी हमारे साथ क्या करता है और हम टीवी के साथ क्या कर सकते हैं। तो बहुत से घरों में हमने देखा होगा कि टीवी अधिकांश समय चलता ही रहता है और हमें चारों तरफ की दुनिया के बारे में बहुत सारे विचार और जानकारी मिलती है जो भी कुछ हम टीवी पर देखते हैं। या यूँ कहिए कि दुनिया को देखने वाली एक खिड़की है हमारी टीवी। टीवी में बहुत सारे कार्यक्रम होते हैं, जैसे कि कुछ धारावाहिक आते हैं जैसे सास भी कभी बहू जैसी घरेलू कार्यक्रम, कुछ कार्यक्रम खेल के होते हैं जैसे कौन बनेगा करोड़पति जैसे जो, और कुछ होते हैं जो वास्तविक जीवन को दिखाते हैं जैसे कि बिग बॉस, समाचार, खेल और कार्टून। और हर कार्यक्रम के पहले, बीच में और लास्ट में विज्ञापन भी होते हैं, क्योंकि टीवी का समय बहुत ही महंगा होता है, इसलिए केवल वे ही कार्यक्रम दिखाई जाते हैं जो अधिकतम दर्शकों को आकर्षित करते हैं, यानी कि जिनकी टीआरपी ज़्यादा होती है। तो अब यहाँ पर आपको सोचने की ज़रूरत यह है कि टीवी का हम पर क्या प्रभाव पड़ता है। यह दुनिया के बारे में हमारे दृष्टिकोण, हमारे विश्वास, हमारे रुख और मूल्यों को कैसे बनाता है, यह हमें समझने की ज़रूरत है। और यह हमें संसार का अधूरा दृश्य ही दिखाता है। ये बात एकदम सही है कि टीवी हमें है, ज़्यादातर आपने देखा होगा कि टीवी आपको वही सोसाइटी दिखाएगा कि सितारे क्या कर रहे हैं, स्टार, सेलिब्रिटीज़। तो कहने का मतलब है कि टीवी पर यह भी आना चाहिए कि इन चीज़ों के अलावा भी दुनिया में और भी चीज़ें हैं जो कि टीवी से बाहर हैं, उन पर भी हमें ज़रूरत है नज़र डालने की, जिसके द्वारा हम समझ सकें कि रियलिटी कहाँ पर है। अभी बात आती है कि न्यूज़ बैलेंस्ड नहीं रहती है, यानी कि जो संचार माध्यम है वो समाचार का संतुलित विवरण देने में असफल रहते हैं और इसकी वजह से इसकी जो कारण है वो बहुत ही जटिल है। जो संचार माध्यम है उनके विषय में जो लोग ज़्यादा जानकारी रखते हैं उनका कहना है कि ऐसा इसीलिए है क्योंकि संचार माध्यमों पर व्यापारिक प्रतिष्ठानों का नियंत्रण है। व्यापारिक प्रतिष्ठान मीन्स जो लोग बिजनेस में रुचि रखते हैं या भाग लेते हैं, और कई बार किसी विवरण के एक पक्ष पर ही ध्यान केंद्रित कराना इनके हित में होता है। और समाचार माध्यमों के द्वारा निरंतर धन की आवश्यकता और उनके लिए विज्ञापनों पर निर्भरता की वजह से भी उन लोगों के विरोध में लिखना कठिन हो जाता है जो विज्ञापन देते हैं। जैसा कि मैंने आपको मैगी के बारे में बताया था कि मैगी कंपनी ने ही मान लीजिए किसी समाचार पत्र को काफ़ी सारा रुपया दिया है अपने विज्ञापन के लिए। अब क्या वही समाचार पत्र मैगी के बारे में वो न्यूज़ छापने की कोशिश करेगा जिसमें मैगी को नुकसान हो सकता हो?
तो इस तरीके से संचार माध्यमों को स्वतंत्र नहीं समझा जाता है। और इसके अलावा संचार माध्यम किसी मुद्दे के खास पक्ष पर इसलिए भी ध्यान केंद्रित करते हैं क्योंकि उन्हें विश्वास है इससे जो विवरण है वो रुचिकर हो जाएगा। इसका एग्जाम्पल क्या है, जैसे आपका कोई लोकल स्कूल है, उसमें कोई फेयरवेल है या फिर कोई आपका दीक्षांत समारोह है, तो क्या कोई समाचार पत्र उसको लेगा न्यूज़ में? नहीं लेगा। लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि प्रधानमंत्री या फिर कोई बड़ा सेलिब्रिटी वहाँ पर आ रहा है दीक्षांत समारोह में, तो शायद आपका जो कॉलेज है वो पक्का न्यूज़ में आ जाएगा, क्योंकि उन्हें लगता है कि अभी वो एक प्रसिद्ध व्यक्ति वहाँ पर जा रहा है तो लोग इसको देखने की कोशिश करेंगे। अब जैसे कि यहाँ पर एक जो चित्र दिया हुआ है, ये है एक फैशन शो का चित्र। तो आज के समय में आपने देखा होगा कि फैशन शो हैं जो कि संचार माध्यम जैसे कि टीवी, इंटरनेट, इस पर बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय हैं। तो कई बार ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जब संचार माध्यम उन विषयों पर हमारा ध्यान केंद्रित कराने में असफल रहते हैं जो हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण हैं, जैसे कि पीने का पानी। पीने का पानी की जो प्रॉब्लम है वो सभी को पता है। इसकी वजह से बहुत सारी जगह पर पीने के पानी की कमी है और प्रतिवर्ष हज़ारों लोग इसके वजह से कष्ट सहते हैं और उन्हें सुरक्षित पानी नहीं मिल पाता है। लेकिन फिर भी हमारी जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, जो संचार माध्यम है, वो इस विषय पर बहुत ही कम चर्चा करवाते हैं। और एक भारतीय पत्रकार ने लिखा भी है कि किस तरीके से फैशन डिज़ाइनरों के जो फैशन वीक हैं वहाँ पर बहुत सारे जो पैसे वाले लोग आते हैं, धनी लोग आते हैं, उनके समक्ष वो लोग अपने वस्त्रों का प्रदर्शन करते हैं और उनके समाचार को समाचार पत्रों पर मुख्य पृष्ठ पर दिया जाता है। जबकि उसी सप्ताह मुंबई में अनेक झोपड़पट्टियों को गिरा दिया गया, इस पर किसी ने भी जरा भी ध्यान नहीं दिया। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि समाचार पत्र भी सिर्फ वही न्यूज़ दिखाते हैं जिससे उन्हें लगता है कि ज़्यादातर लोग उसे देखेंगे, चाहे वो जो लोग पब्लिक के भले के लिए हो या ना हो, यानी कि पब्लिक को उससे ज़्यादा संबंध हो या ना हो। अभी जैसे कि बड़े बड़े जो समाचार माध्यम हैं, संचार माध्यम हैं, वो छोटे छोटे मुद्दों पर रुचि नहीं लेते हैं। इस वजह से बहुत सारे लोकल लोग या फिर पढ़े लिखे लोगों ने ऐसा सोचा कि उन्हें अपने जो आसपास होने वाली जो गतिविधियां हैं उनको लोगों तक पहुंचाना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए बहुत सारी जगह पर लोकल न्यूज़ चैनल्स खोले गए, लोकल समाचार पत्र भी खोले जाते हैं। जैसे कि एक उदाहरण है खबर लहरिया। खबर लहरिया नाम का एक समाचार पत्र है जो कि उत्तर प्रदेश के चित्रकूट ज़िले की 8 दलित महिलाओं द्वारा हर 15 दिन में निकाला जाता है। ये स्थानीय बुंदेली भाषा में लिखा जाता है और इस 8 पृष्ठ के समाचार पत्र में दलितों से संबंधित विषयों, स्त्रियों के प्रति हिंसा और राजनैतिक भ्रष्टाचार से संबंधित रिपोर्ट होती है। और इसके जो पाठक कौन हैं वो हैं किसान, दुकानदार, पंचायत के सदस्य, स्कूल के शिक्षक और वे महिलाएं जिन्होंने अभी हाल ही में पढ़ना लिखना सीखा है। तो इस तरीके से उन्हें अपनी लोकल न्यूज़ भी मिल जाती है और एक सही न्यूज़ मिलती है जो कि संतुलित होती है।
अभी इस पूरे के पूरे चैप्टर का सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट ये है कि हमारा देश जो कि एक लोकतांत्रिक देश है, वहाँ पर हर एक नागरिक के रूप में हम सब ये चाहते हैं कि हमारे जीवन में संचार माध्यम एक सही भूमिका निभाए, क्योंकि संचार माध्यम प्रजातंत्र में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्यों? क्योंकि संचार माध्यमों के द्वारा ही हम सरकार के कामों से संबंधित विषयों के बारे में सुनते हैं। संचार माध्यम निश्चित करते हैं कि किन बातों पर ध्यान केंद्रित किया जाना चाहिए और इस तरीके से वो एक एजेंडा भी निश्चित कर देते हैं। और अगर कभी सरकार चाहे तो संचार माध्यम को किसी घटना की खबर छापने से रोक भी देती है, उसे बोलते हैं सेंसरशिप। और आजकल संचार माध्यम और व्यापार का जो संबंध है वो बहुत ही घनिष्ठ है और इसी वजह से संतुलित रिपोर्ट का प्रकाश में आना बहुत ही कठिन है। और इन्हीं सबको ध्यान में रखते हुए हमारे लिए यह सजगता एक बहुत ही महत्वपूर्ण है कि समाचार से प्राप्त तथ्यात्मक जानकारी भी प्राय पूर्ण नहीं होती है। कहने का मतलब है कि देश में आपने कभी देखा होगा कि बिना कोई बात के दंगे भड़क जाना, बिना कोई बात के धार्मिक दंगे या सामाजिक दंगे हो जाते हैं। क्यों होता है वो? इसीलिए होता है क्योंकि उनके पास पूरी न्यूज़ नहीं होती है और अधूरी न्यूज़ को देख करके ही जनता भड़क जाती है। इसीलिए यहाँ पर साफ साफ बोला गया है कि आजकल व्यापारिक प्रतिष्ठानों से उनका संबंध बहुत ज़्यादा है। इसी वजह से हर एक जानकारी पूरी मिले आपको या उसके दोनों पहलू आपको देखने को मिले, ये ज़रूरी नहीं है। तो सिर्फ और सिर्फ समाचार पत्रों या संचार माध्यमों से ली हुई जानकारी को ही पूरा सच मान लेना ठीक नहीं है। आपको देखना चाहिए कि उस पूरी की पूरी रिपोर्ट में क्या जानकारी मिल रही है, कौन सी आवश्यक जानकारी दी जा रही है, कौन सी इन्होंने छुपाई है या नहीं दी है, और यह लेख कौन से दृष्टिकोण से लिखा गया है या फिर कौन सा दृष्टिकोण है वो छोड़ दिया गया है, उसके बाद ही कोई डिसीजन लें। और कुछ समाचार माध्यम सामाजिक विज्ञापन भी देते हैं। सामाजिक विज्ञापन कौन से होते हैं? जिनसे समाज में किसी बड़े संदेश का प्रसारण हो सके, उन्हें बोलते हैं सामाजिक विज्ञापन। जैसे यहाँ पर रेलवे क्रॉसिंग पर लोगों को सजग रहने के लिए एक विज्ञापन दिया गया है। चैप्टर आपने पूरा पढ़ लिया है संचार माध्यम का। अब ये इन क्वेश्चंस को भी देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि प्रजातंत्र में संचार माध्यम किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो अभी अभी मैंने आपको बताया था कि प्रजातंत्र में संचार माध्यम चाहें तो आपके दिमाग को घुमा भी सकते हैं, यानी कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही साइड की न्यूज़ दे करके जनता को भड़का भी सकते हैं, दोनों तरफ की बैलेंस न्यूज़ दे करके पूरे डाउट क्लियर भी कर सकते हैं। अब ये जो रेखा चित्र दिया गया है, यहाँ पर जो व्यापारिक प्रतिष्ठान हैं इनके ही न्यूज़ चैनल हैं और इनके ही उत्पादों का वहाँ पर विज्ञापन होता है। उसके बाद जब इनको देख करके पब्लिक उन विज्ञापनों को देख करके उत्पादों को खरीदती है तो पैसा आता है और वो पैसा वापस जा करके इन्हीं मालिकों के पास पहुँच जाता है। तो इसको आप एक टाइटल कुछ दे दीजिए जो आपको अच्छा लगे और बताइए मुझे कमेंट करके आपने क्या टाइटल दिया है इस पूरे रेखा चित्र का, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर 3 है कि आपने पढ़ा है कि संचार माध्यम किस प्रकार एजेंडा बनाते हैं, इनका प्रजातंत्र में क्या प्रभाव पड़ता है। तो इसके पक्ष में, इन विचारों के पक्ष में दो उदाहरण दीजिए। उदाहरण आप कोई भी देख सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए कहीं दंगा हो चुका है तो समाचार पत्र हैं वही बता सकते हैं सही से कि रियलिटी क्या थी। अगर वो बताएंगे तो आप देखेंगे हर बार दंगे में बहुत बार ऐसा होता है कि एक धर्म के लोग ने दूसरे धर्म के लोगों की हेल्प की, लेकिन कुछ लोग ऐसे भड़काने वाले होते हैं जो इन चीज़ों को नज़रअंदाज करते हैं, तो उस वजह से मामला और बिगड़ता है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल आपके पास भी होंगे। और ये जो क्वेश्चन है इन्हें भी आप ध्यान से देखिए। और ये चैप्टर आपको कैसा लगा NCERT का, इसके अलावा और भी जो चैप्टर हैं आगे और पहले जो चैप्टर हैं क्लास 6 क्लास 5, उन्हें भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल की वीडियो पर। वीडियो आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।